Hello everyone, first of all welcome to my YouTube channel. In this video हम देखने वाले हैं electrophilic substitution रिएक्शंस। ये हमारा लास्ट टॉपिक है अल्कोहल चैप्टर का, फिर आपका फिनॉल चैप्टर का कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, इसमें थोड़ा टाइम लगता है हमें, रेजोनेटिव स्ट्रक्चर तो आपको आती है, तो इसमें मैंने डायरेक्ट इसकी बुक का यूज़ करके आपको समझाना है, मेन फोकस आपको यही बात है। अब देखिए फर्स्ट एक्सप्लेन करेंगे हम ortho para directing activating group ये कैसे होते हैं। देखो अब हमें इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन मीन्स कोई इलेक्ट्रोफाइल आएगा अटैक करेगा, फिर सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में रिप्लेस हो जाता है, एक आयता है और एक को रिप्लेस कर देता है, एंटरिंग ग्रुप होता है एक लिविंग ग्रुप। ठीक है, तो इसमें आपका ओ एच है, जैसे इलेक्ट्रोफाइल ने अटैक किया तो तीन पोजीशन हो सकती है, या तो वो ऑर्थो पे अटैक करेगा, या वो पैरा पे कर सकता है, या वो मेटा पे कर सकता है। ठीक है, उनकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ये शो कर रखी है। देखो अगर आपका इलेक्ट्रोफाइल ने ऑर्थो पे अटैक किया, देखो ऑर्थो पे अटैक करेगा तो ये पोजीशन स्ट्रक्चर बन रही है। अब इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर तो आप इजीली ड्रॉ कर सकते हो, ये तो सभी को आती है। ठीक है, ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हमने ड्रॉ की है, जैसे ये पॉजिटिव यहाँ पे ये तीन स्ट्रक्चर दिखा दी, यहाँ पे ऑर्थो अटैक से ये स्ट्रक्चर बन रही है, पैरा पे की हमने तब ये आ रही है, मेटा पे की हमने तब ये स्ट्रक्चर की फॉर्मेशन हो रही है। आप देख सकते हो किस पोजीशंस पे क्या। अब यहाँ पे एक्सप्लेनेशन में हम देख सकते हैं, देखो कार्बोकैटायन जो फॉर्म ऑर्थो अटैक वो रेजोनेंस हाइब्रिड है चार स्ट्रक्चर का, ऑर्थो वाले में वन टू थ्री फोर जो चार स्ट्रक्चर का, थर्ड ए जो आप दिखा रखी है, थर्ड बी और ये जो थर्ड डी वाली स्ट्रक्चर है, ये सबसे ज़्यादा स्टेबल स्ट्रक्चर है। फोर्थ स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर ये पर्टिकुलरली स्टेबल सिंस इन हर एक एटम कंप्लीट ऑक्टेट में है। ठीक है, पैराटेक में कार्बोकैटायन एक रेजोनेंस चार स्ट्रक्चर होगी, स्टेबल है। But in case of meta attack का जो हमारे पास क्या है, ये कार्बोकैटायन हाइब्रिड ओनली तीन ही स्ट्रक्चर है इसमें, तो, तो V A to V C तेरे कोई भी स्ट्रक्चर नहीं है कोरस्पॉन्डिंग टू थर्ड, इस टाइप की स्ट्रक्चर कोई भी नहीं बन रही। ये देखो इन सारी स्ट्रक्चर में किसी पॉजिटिव सब में आ रहा है, बट ये किसी स्ट्रक्चर है ऑर्थो अटैक वाले में जहाँ पे किसी भी पॉजिटिव चार्ज नहीं आ रहा या पैरा में भी नहीं आएगा। तो means the positive charge ortho और पैरा आयन वो डिस्पर्स हो रहा है और मोर एटम पे देन मेटा आयन से, तो apparent that hybrid cation resulting ortho para ज़्यादा स्टेबल हो जाएंगे मेटा वाले से। तो important electrophilic substitution reaction phenol की हम आगे देखेंगे, ऑर्थो और पैरा पे अटैक होगा आपका, और वैसे भी आपका रेजोनेटिंग जो इफेक्ट होता है वो मेटा पे ऑपरेट नहीं होता। हेलोजिनेशन करते हो, अब देखो सिंपल आपको हेलोजिनेशन करना है, सिंपल रिएक्शन है फिनॉल का। अगर थ्री ले रहे हो आप हेलोजन तो आपका तीनों पोजीशंस पे लग जाता है, कंसंट्रेशन हाई हो जाती है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी की वैल्यू बढ़ जाती है, तो आपका तीनों जो ब्रोमीन इलेक्ट्रोफाइल है तीनों पोजीशंस पे अटैक हो जाता है। अगर पैराफिनोल सल्फोनिक एसिड ले रखा है आपने तब ये डाल रहे हो तब भी आपके पास बी आर इसको ये रिमूव कर देता है easily S B R two S O four में। देखो हेलोजिनेशन कैन बी लिमिटेड हो सकती है, मोनो हेलोजिनेशन, जब इसके हम कोई नॉन पोलर सॉल्वेंट ले ले, बी आर टू ले लिया आपने तो एक पैरा पे लगा ऑर्थो पे प्लस एच बी आर।
नाइट्रेशन कर रहे हो, ये तो इंपॉर्टेंट रिएक्शन है काफ़ी, हम ट्वेल्थ से पढ़ते आ रहे हैं, नाइट्रेशन है, सल्फोनेशन है, क्लोरिनेशन है, ठीक है। नाइट्रेशन में क्या करोगे, डाइल्यूट एच एन ओ थ्री ले रहे हो तो ऑर्थो और पैरा, और ऑर्थो वाला मेजर प्रोडक्ट होता है देन पैरा वाले से, क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग वाला, ठीक है। अगर कंसनट्रेटेड ले रहे हो तब आपके तीनों पोजीशंस पे लग जाता है, पिक्रिक एसिड बोलते हैं तीनों पोजीशन पे एन ओ टू वाला। सल्फोनेशन करते हो सिंपल, देखो फिनोल का सल्फोनेशन एच टू ओ टेम्परेचर पे भी डिपेंड करता है, अगर तीन सौ तिहत्तर ले तब तो पैरा आपका मेन है, अगर आप टेम्परेचर थोड़ा कम है तब आपका ऑर्थो मेन होता है, ठीक है। तो ये आपको माइंड में रखना है, कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं आपके इनसे। अगर फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन है means R C L O H के साथ, तो यहाँ पे पैरा के ऊपर ये सारा ग्रुप लग गया और एच सी एल रिमूव हो गया। एसाइलेशन करना है तो यहाँ पे R C O C L लग जाता, सेम थिंग्स और कुछ भी चेंज नहीं आता। गटरमैन रिएक्शन करनी है आपका, ये भी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। देखो फिनोल का गटरमैन का रिएजेंट होता है एच सी एन और H C L, A L C L three presence, तो यहाँ पे सी एच ओ लग जाता है। ये मैकेनिज्म में देख सकते हो आप, एच सी एन का एच सी एल रिएक्शन करा, ये आ गया, फिर एल सी एल थ्री पे टेक हो गया नाइन, फिर ये आपका रिएक्शन है, ये देख सकते हो आप, सिंपल सो सिंपल रिएक्शन है। एक हुबन होसच रिएक्शन होती है जिसमें fluoroglucone C S three C N H C L, ये फॉर्मेशन हो जाती है। ये इसका मैकेनिज्म तो आपका सिलेबस में नहीं है वैसे, ठीक है। कपलिंग रिएक्शन सिंपल कर सकते हो आप, बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड में अल्कोहल मीन्स फिनोल लोगे, वीकली अल्कलाइन है तो आपका एजोडाई बन जाता है एन डब्ल्यू एन, ठीक है, O H H C L आपका रिमूव हो जाता है। कोल्बे रिएक्शन तो इंपॉर्टेंट है आपका कि सोडियम फिनोक्साइड में सी ओ टू लेते हो, जितना टेम्परेचर रेंज पता होना चाहिए, ओ सी टू ने, फिर हाइड्रोलाइज करते हो तो यहाँ पे एसिड बन जाता है, इसको हम बोलते हैं सैलिसिलिक एसिड। नेक्स्ट रिएक्शन होती है एक आपका, ये मैकेनिज्म है कोल्बे का, देख सकते हो। रीमर टीमन में क्या होता है, फिनोल सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन होती है ये। रीमर टीमन में फिनोल, क्लोरोफॉर्म, अन्य तीनों रिएजेंट पता होना चाहिए, इतना टेम्परेचर है। यहाँ पे सैलिसिलिक अल्डिहाइड बनता है और कोल्बे वाले में सैलिसिलिक एसिड की फॉर्मेशन। ये सिंपल मैकेनिज्म का रखा है, क्लोरोफॉर्म ओएच के साथ डाइक्लोरोकार्बिन बन जाता है यहाँ से। अब ये इसके ओवरटेक करेगा, सिंपल एजोनेटिंग स्ट्रक्चर है, आप इजीली कर सकते हो। एक होता है लेडरर माइनस रिएक्शन, फिनोल का फॉर्मल्डिहाइड के साथ में दो फॉर्मेशन होते हैं, ऑर्थो और पैराटेक का, ठीक है। ये सिंपल मैकेनिज्म दे रखा है, थैलेशन रिएक्शन करना चाहो, ये आपका चैप्टर कंप्लीट हो गया यहाँ पे, ठीक है। आई होप है आपको समझ आया होगा ऑल थिंग्स, कुछ समझ नहीं आया तो कमेंट कर सकते हो। मैंने ट्राई की है कि आपके सिलेबस जल्दी से जल्दी कंप्लीट हो जाए, तो मैंने फिजिकल और ऑर्गेनिक का सिलेबस कंप्लीट करवा दिया है और इनऑर्गेनिक के भी वन या टू चैप्टर्स की वीडियो भी डाली है। कुछ स्टूडेंट्स ने रिक्वेस्ट किया था कि ऑर्गेनिक का सिलेबस भी हो, तो आई होप आप सभी को समझ आया होगा। Thanks for watching my channel.